आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे और इनका नाम है अजीत अंजुम। और मुझे लगता है कि काफ़ी लोग होंगे ऐसे जो 2019 के पहले अजीत अंजुम का नाम सुना होगा, उन्हें जानते होंगे। लेकिन अधिकतर लोग ऐसे भी हैं और आप कहिए कि अजीत अंजुम को अगर देश दुनिया ने देखा है, इनकी प्रसिद्धि को देखा है, तो वो कोरोना महामारी और किसान आंदोलन के कारण ही। आप देखेंगे कोरोना महामारी में अधिकतर पत्रकार जिस तरह से घर में बैठे हुए थे और आप देखेंगे कि अजीत अंजुम रोड पर निकलते हैं और आम लोगों लोगों की क्या समस्याएं हैं, उनकी किस तरह से मदद की जा सकती है। और उस समय आपने देखा होगा कि सरकार ने सब कुछ बंद कर दिया था, लोग पैदल ही चल पड़े थे और उस समय आपने देखा है कि बहुत सारे लोगों की जान भी गई हुई है, तो वो भी इन्होंने कवर किया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे तीन कृषि कानून हमारे देश में आए हुए थे किसानों के लिए और उसके बाद आपने देखा है किसान आंदोलन हुआ, तो पूरे किसान आंदोलन को भी इन्होंने कवर किया हुआ है। और उसके बाद आप देखिए देश के बच्चे बच्चा बच्चा जानता है इनके बारे में, इनका नाम की बात करता है, उल्लेख करता है इनका। तो आज हम लोग अजीत अंजुम के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। अगर आपकी भी दिलचस्पी होगी जानने की अजीत अंजुम को, तो आपके पास काफ़ी जानकारी उपलब्ध हो जाएगी। और मुझे लगता है कि देश के पत्रकारों की बात होती है तो अजीत अंजुम के बारे में हमें बात करनी चाहिए, इन्हें थोड़ी छोड़ा जा सकता है। तो आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे हैं अजीत अंजुम। और 2019 में ही आपने देखा होगा कोरोना महामारी के समय ही इन्होंने अपना YouTube चैनल बनाया हुआ था और काफ़ी आप देखेंगे इनके फॉलोवर्स हो चुके हैं और काफ़ी प्रसिद्ध भी हो चुके हैं। अब तो आप देखते हैं कि सभी जहाँ भी चुनाव होते हैं वहाँ चुनाव कवरिंग करते हैं। और 2019 के आसपास ही इन्होंने आप देखिए कि अपनी नौकरी छोड़ दी थी, टीवी चैनल्स जो ज्वाइन किए हुए थे उसे छोड़ दिया था। तो अजीत अंजुम का जन्म 7 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को बिहार के बेगूसराय जिले में हुआ था। और बिहार अगर आप लोग देखना चाहें तो आप देखेंगे कि बिहार आपको देखने को मिल जाएगा, इसकी राजधानी पटना है, इसी में इनका जन्म होता है। कहाँ? बिहार में। अजीत अंजुम का असली नाम है अजीत कुमार है। क्या है? अजीत कुमार है। अजीत अंजुम के पिता का नाम राम सागर प्रसाद सिंह है और अजीत अंजुम के पिता न्यायिक सेवा में काम करते थे। वह पटना के जिला एवं सत्य न्यायाधीश के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। और अजीत अंजुम की पत्नी का नाम geetashree है और अजीत अंजुम की तरह geetashree भी पत्रकार और साहित्यकार भी हैं। और geetashree मूल रूप से बिहार के मुजफ्फरपुर की रहने वाली हैं और साहित्यकार और रामनाथ गोयनका पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। इनकी पत्नी को, जिनका क्या नाम है? geetashree।
अगर हम लोग अजीत अंजुम की शिक्षा की बात करें तो अजीत अंजुम की प्रारंभिक शिक्षा बेगूसराय और दरभंगा में संपन्न हुई। इसके बाद अजीत अंजुम ने मुजफ्फरपुर के लंगट सिंह महाविद्यालय से स्नातक की शिक्षा ली है। और अगर हम लोग अजीत अंजुम के करियर की बात करें तो पत्रकार अजीत अंजुम ने अपने करियर की शुरुआत मुजफ्फरपुर में पढ़ाई के दौरान ही शुरू कर दी थी। और सबसे पहले अजीत अंजुम ने पाटलिपुत्र टाइम्स के लिए लिखना शुरू किया और इसी दौरान उन्होंने अपना नाम बदलकर अजीत कुमार से अजीत अंजुम कर लिया था। इसके बाद आप देखेंगे अजीत अंजुम ने धर्म योग और साप्ताहिक हिंदुस्तान और दिनमार्ग और रविवार जैसे पत्रकारों पत्रकारों पत्रिकाओं के लिए भी इन्होंने लिखना शुरू किया। और आप सभी जानते हैं कई लोग होंगे जो इन्हें पसंद भी करते होंगे, कई लोग ऐसे भी होंगे जो नापसंद भी करते होंगे। और आप देखेंगे कि इन्होंने नौकरी छोड़ने का कारण क्या बताया था कि हम हम इससे ज़्यादा और अपने ज़मीर से समझौता नहीं कर सकते, यानी कि एक ईमानदार पत्रकार के रूप में इनकी छवि बनी हुई है और अपने आप को ईमानदार पत्रकार कहते भी हैं। साल उन्नीस सौ नवासी में अजीत अंजुम पत्रकारिता की दुनिया में बड़ा नाम कमाने के लिए दिल्ली आ गए और यहाँ पर आकार अजीत अंजुम ने सबसे पहले अमर उजाला में काम करना शुरू कर दिया। इसके बाद अजीत अंजुम ने चौथी दुनिया और जनसत्ता के लिए भी काम किया हुआ है। तमाम देश के जो चैनल हैं, न्यूज़पेपर हैं, इनमें काम किया है। कुछ साल प्रिंट मीडिया में भी काम करने के बाद अजीत अंजुम ने टीवी पत्रकारिता का रुख किया और सब पहले सबसे पहले अजीत अंजुम ने बी ए जी फिल्म्स के चर्चित टॉक शो रूबरू के बतौर निर्देशक के रूप में काम करना शुरू किया। इस दौरान उन्होंने दर्जनों शो को प्रोड्यूस किया और इसके बाद अजीत अंजुम ने आज तक में एक साल के लिए बतौर सीनियर प्रोड्यूसर काम किया। इसके बाद अजीत अंजुम वापस बी एस जी फिल्म्स में शामिल हो जाते हैं। अजीत अंजुम ने इसके बाद न्यूज ट्वेंटी के प्रबंधक संपादक के रूप में संपादक के रूप में काम किया। यहाँ से जाने के बाद अजीत अंजुम इंडिया टीवी में काम करने लगे। इसके बाद आप देखेंगे अजीत अंजुम ने अपने साथियों में विनोद कापड़ी और हेमंत शर्मा के साथ जिस जोश और खरोश के साथ टीवी नाइन भारतवर्ष लॉन्च किया। टीवी नाइन भारतवर्ष में काम करने के दौरान अजीत अंजुम काफी प्रसिद्धि मिली। इस दौरान उनके टीवी शो राष्ट्रीय बहस के को लोगों द्वारा खासा पसंद भी किया गया। हालांकि एक समय ऐसा भी आया जब उन्हें उन्हें टीवी नाइन भारतवर्ष को भी अल अल विदा कहना पड़ा। इसके बाद अजीत अंजुम ने खुद को यूट्यूब चैनल शुरू किया और अभी आप देखते हैं कोई भी ये चैनल ज्वाइन नहीं किए हुए हैं, अपना यूट्यूब चैनल है, वहीं अपनी बात रखते हैं और देश दुनिया उन्हें पसंद भी करती है।
आप प्रसिद्धि की बात कर रहे हैं ना, तो किसी आंदोलन में सक्रिय पत्रकारिता के कारण भी ये काफ़ी प्रसिद्ध रहे। उन्होंने सिंधु बॉर्डर हो, गाजी बॉर्डर हो या दिल्ली हरियाणा से जुड़े हो बॉर्डर हो, इन पर जो धरना दे रहे थे किसान, उनकी असली जो समस्याएं थी उनके बारे में लोगों को, लोगों के सामने उनको लाए, उनको दिखाया। जिस समय आप देखिए कि ऐसे पत्रकार थे जो किसानों की समस्याओं को दिखाने से परहेज करते थे, उन्हें उनकी समस्याओं को नहीं दिखा पा रहे थे, उस समय भी अजीत अंजुम ने काफ़ी अच्छे से आप देखिए किसानों का पक्ष या किसानों की जो बातें थी उसे सभी के सामने रखा। और इसीलिए आप देखेंगे कई पल देखे होंगे आप लोगों ने, मुझे लगता है कि कई बार कि इन्हें जब भी किसान आंदोलन खत्म हो रहा था तो किसान बड़ा सम्मान कर रहे थे इनका, समझ रहे हैं आप लोग। और ये अपने किस्से कई बार शेयर भी करते रहते हैं। अजीत अंजुम की उपलब्धियों की बात करें तो अजीत अंजुम को साल 2010 में बिहार में आई भयावह बाढ़ पर रिपोर्टिंग के लिए पत्रकारिता के सबसे प्रतिष्ठित रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा साल 2016 में अजीत अंजुम को फ्रेम इंडिया मैगजीन ने बिहार के 50 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में भी शामिल किया था। साथ ही अजीत अंजुम को साल 2017 में दुष्यंत स्मृति सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। और अन्य अजीत अंजुम से के साथ कुछ विवाद भी जुड़ जाते हैं और आप देखते हैं कि ट्विटर पर कई बार ट्रोल भी हो जाते हैं। एक बार अजीत अंजुम ने उन्नाव रेप कांड को लेकर ट्वीट किया था और आरोपी ब्राह्मण है, इसलिए उनके उच्च कुल गोत्र को देखते हुए उनके खिलाफ भक्त लोग ऐसी सक्रियता नहीं दिखा रहे हैं जैसे हैदराबाद रेप कांड के बाद एक्टिव हुए थे। अजीत अंजुम के इस ट्वीट पर विवाद छिड़ गया था। उससे नाराज लोगों ने ट्विटर पर अजीत अंजुम कलंक है ट्रेंड करवाया था और इसके जवाब में अजीत अंजुम के समर्थकों ने ट्विटर पर stand with Ajit Anjum trend कराया था। और इस तरह की कई विवादों में ये जुड़े रहते हैं, इनका नाम आता रहता है। और ये हमारे देश की खूबसूरती है, आप कहिए कि आप लोगों को हर व्यक्ति ऐसा हर नेता देखने को मिल जाएगा, कोई भी चर्चित व्यक्ति हो कि उसके पसंद करने वाले उसके प्रशंसक भी होते हैं, उसके आलोचक भी होते हैं, उसको नापसंद करने वाले होते हैं, उसके बारे में भला बुरा कहने वाले भी होते हैं। तो यही कहानी है अजीत अंजुम की। और मुझे लगा कि इनके बारे में भी बात करनी चाहिए, जब पत्रकारों के बारे में हम लोग बात कर ही रहे हैं तो आपके मन में भी किसी का नाम हो तो आप लोग भी बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, उनके बारे में भी जान लेंगे।